हेलो फ्रेंड, asthakakitchen में आप सबका स्वागत है। आप सब कैसे हो? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। आज हम लेकर आए हैं sabudana ki recipe, bhina bhingoye कैसे हम sabudana ki khichdi बनाएं। तो चलिए सबसे पहले हम पैन में तेल ले लेते हैं, रिफाइन ऑयल, और मूंगफली डालकर फ्राई कर लेते हैं। जब हमारा मूंगफली फ्राई हो जाएगा तब हम नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। यहाँ पे मूंगफली हम फ्राई करके निकाल लेते हैं। दो मीडियम आकार का आलू काट लीजिए बारीक। अब उसी पैन में हम जीरे का तड़का लगाते हैं। अगर जीरा व्रत में नहीं खाते हैं तो स्किप कर दीजिए। यहाँ पे दो मीडियम आकार का आलू लिए हैं, उसको अच्छी तरह से फ्राई कर लीजिए कम तेल में। हमको आलू अच्छी तरह से फ्राई करना है। इसको ऊपर नीचे करते हुए अच्छी तरह से पका लीजिए और तेल का ध्यान रखिए, जितना कम हो सके उतना कम डालिए। इस तरह से व्रत में बनाकर झटपट आप ये नाश्ता कर सकते हैं। ये हैवी होता है, एक बार व्रत में खा लेंगे तो दिन भर आपको भूख नहीं लगेगा। ये फलाहारी है, इसमें हम साबूदाने को भिगोएंगे नहीं। ये आलू हमारा लगभग पक चला है, देख सकते हैं। अब इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे, हरा मिर्च और टमाटर। यहाँ पे हम मिर्च भूल गए थे, सो बाद में डाले हैं, आप इसी समय मिर्च डाल लीजिए। इसमें हम sabudana डाल लेते हैं एक कटोरी। ये हमारा भीगा हुआ नहीं है, सौ ग्राम के करीब हमारा sabudana है। मूंगफली डाल लेते हैं इसी बीच, हरा धनिया कुछ अभी डालेंगे, कुछ हम बाद में डालेंगे। इन सभी को अच्छी तरह से चला लीजिए और एक मिनट के लिए साबूदाने को ऊपर नीचे कर लेते हैं एक बार। और इसमें हम एक कटोरी पे तीन कटोरी पानी ऐड करेंगे उसी कटोरी से, और अच्छी तरह से चलाकर इसको ढककर हम पकाएंगे। इस तरह से sabudana बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी बनेगा और मुंह में घुल जाने वाला रहेगा। और ये हैवी होता है। अगर इस नाश्ते को एक बार व्रत में खा लिए तो आपको दोबारा भूख नहीं लगेगा। स्वाद अनुसार नमक, काली मिर्च का हम पाउडर डाल देते हैं। यहाँ पे दोनों हमारा पिसा हुआ रखा था, आप अलग से पीस के डालिए काली मिर्च पाउडर। इसको अच्छी तरह से चलाकर ढककर पका लीजिए। अगर पानी आपको कम लगे तो बाद में आप आवश्यकता अनुसार पानी फिर से ऐड कर लीजिए। हमको sabudana तब तक पकाना है जब तक ये ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। दस से पंद्रह मिनट हो जाएगा इसको पकने में।
पाँच मिनट बाद आप चेक कर लीजिए। अगर पानी कम लगता है तो इसमें एक कटोरी पानी और डाल लीजिए और अच्छी तरह से ऊपर नीचे करते हुए चला लीजिए। इस बात का ध्यान रखिए कि तली में ना लगे। यहाँ पे पानी कम लग रहा है तो यहाँ पे हम पानी और ऐड करेंगे एक कटोरी। अच्छी तरह से चलाने के बाद इसको हम ढककर एकदम हल्के आंच पे पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिससे कि हमारा sabudana ki khichdi एकदम खिला खिला हो। पाँच मिनट बाद हमारा sabudana कुछ इस तरह से हो जाएगा। इसको अच्छी तरह से ऊपर नीचे करते हुए चला लीजिए, ये तली में लगता है, इस बात का ध्यान रखिए। अभी हमारा अभी पका नहीं है, देख सकते हैं अभी वाइट वाइट लग रहा है। तो इसको हम फिर से ढककर पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे पकने के लिए। ये sabudana ki khichdi हमारा हो गया है, देख सकते हैं एकदम खिला खिला। Sabudana, आलू, मूंगफली सब एक साथ मिल गया है। एक बार ये खिचड़ी खाएंगे तो आपका दिन भर का सारा थकान दूर हो जाएगा और भरपूर एनर्जी मिलेगा। गैस का फ्लेम बंद करके हम पाँच मिनट के लिए इसको छोड़ देते हैं इसी तरह ठंडा होने के लिए। ये देख सकते हैं हमारा sabudana ki khichdi तैयार है। इसको गर्मा गर्म सर्व करिए क्योंकि ठंडा होने पे अच्छा नहीं लगेगा। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर कमेंट करिए। Thank you for watching.